नमस्कार दोस्तों आपका हमारे चैनल में स्वागत है गुरु वार को देव गुरु बरसपती की पेसेस पुजा की जाती है गुरु भागेकर भागे और धरम के कारत ग्रह माने गए है कुंडली में गुरु की स्थिती और कासर वेभाईक जीमन पर होता है यदि गुरु स्थिती में हो तो भागे का साथ मिलता है तदा पत्ति पत्ति में प्रेम बना रहता है अगर इसमें दोस्त हो तो इसका उल्टा हसर हो सकता है गुरु वार को सुर्योदे से पहले उठे असनान के बाद बगान विश्णों के सामने गीक का दिपक जलाए गुरु वार को पुजा के बाद केसर का तिलक लगाए यदि केसर ना हो तो हल्दी का तिलक भी लगा सकते है इसके बाद काम के सुरुवात करे पीली वस्तूों का दान करें पीली वस्तू में जैसे सोना हल्दी चैने की दाल आम कफा लित्या दी गुरुवार को सिव जी को बेसन के लड़ो का भोग लगाए इस उपैसे गुरु करें के दो सांत होते हैं गुरुवार का ब्रद्ध भी करें गुरु ब्रिस्पति की प्रतिमाया फोटो को पिले कपड़े पर बिराजमान करें पुजा करें पुजा में केसरिया चंदन, पिले चावल, पिले फूल, परशाद के लिए पिले पकवान और फल चड़ाएं गुरु वार को पिले कपड़े पहने, बिना नम्मक का खाना खाएं, बोजन में पिले रंका पकवान जैसे बेसन के लड़ों आम के लिए आधी भी सामिल करें गुरु का मंत्र का जाब करें, मंत्र है, उम्परम, रिस्पते ही नम्म, ये मंत्र की संख्या कम से खम 108 बार होने चाहिए गुरु वार को साम को केले की व्रिश के नीचे दिपक जलाए, गरीब बच्चों को केले बाटे तो आप भी इन उपाय को कीजिए, अपने जिन्दी की खुशाल बनाए, इसी प्रकार और भी रोजग जान करें लिए हमारी चैनल को लाइक सेर वा सब्सक्राइब कीजिए, हमारी चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद